नमस्कार, मैं हूं प्रवीण गौतम। दोस्तों, हमेशा की तरह इतिहास की सरकारों को कोसने पर, विपक्षी नेताओं का मखौल उड़ाने पर, राहुल गांधी के मजे लेने पर PM Modi के भाषण को मीडिया वाले शानदार बता रहे हैं और चंडीगढ़ मेयर चुनाव की खबर को दबाने के लिए PM Modi के भाषण की चर्चा प्रमुखता से की जा रही है। लेकिन हकीकत यह है कि PM Modi के भाषण की Gaurav Gogoi ने पोल खोल दी। Gaurav Gogoi ने बीच भाषण PM Modi को टोका तो उनकी जुबान लड़खड़ाने लगी और PM Modi के साथ BJP नेताओं की हिपोक्रेसी पूरी तरह एक्सपोज हो गई। PM Modi अपने भाषण के दौरान परिवारवाद पर कटाक्ष कर रहे थे और उस दौरान Gaurav Gogoi क्या कहते हैं, वीडियो में आपको दिखाता हूं, जरा सुनिए, शुरुआत से सुनिए। PM Modi किस तरह परिवारवाद की बात करते हैं।
जहां एक परिवार को पार्टियां लिखी जाती हैं वो लोकतंत्र में उचित नहीं है। लोकतंत्र में पार्टी प, प, अनेक एक परिवार के दस लोग राजनीति में आए, कुछ बुरा नहीं है। हम तो चाह
तो यहां पर Gaurav Gogoi जब ये कहते हैं कि आपकी पार्टी में भी बहुत सारे ऐसे सांसद हैं, बहुत सारे ऐसे नेता हैं जो परिवारवाद का प्रोडक्ट हैं, तो फिर PM Modi बचाव में कहते हैं कि एक परिवार से कई लोग पार्टी में आते, इस बात में कोई बुराई नहीं है, लेकिन पार्टी पूरी तरह परिवार की नहीं होनी चाहिए। उसके बाद Gaurav Gogoi उन पार्टियों के नाम बताते हैं जिनके साथ मिलकर BJP सरकार चलाती है और जो पूरी तरह एक परिवार की पार्टियां हैं। जरा वीडियो देखिए क्या कहते हैं Gaurav Gogoi.
हम तो चाहते हैं नौजवान लोग आए।
तो यहां पर Gaurav Gogoi चिल्लाते हैं कि LJP, JJP, Akali Dal, क्या ये पार्टी एक परिवार का प्रोडक्ट नहीं है? तो इस पर PM Modi की हालत देखिए कैसे खराब हो जाती है और PM Modi सक पकाने लगते हैं, जरा सुनिए।
हम भी चाहते हैं ये, ये इसकी चर्चा करिए, हमारे साथ आपके साथ मेरा विषय नहीं है।
तो यहां पर इस बात का तर्कपूर्ण जवाब देने की बजाय Akali Dal, JJP और LJP पर बोलने की बजाय PM Modi कहते हैं कि आपके साथ हमारा कोई विषय नहीं है। क्योंकि Gaurav Gogoi भी तरुण गोगोई के बेटे हैं, असम के सीएम रह चुके हैं तरुण गोगोई, तो वो कहते हैं कि आपके साथ विषय नहीं है। विषय इस बात को लेकर है कि एक परिवार की पार्टी पूरी तरह से नहीं होनी चाहिए। और ये PM Modi भूल जाते हैं कि Gaurav Gogoi ने कहा था कि Akali Dal भी एक परिवार की पार्टी है, LJP भी एक परिवार की पार्टी है, JJP भी एक परिवार की पार्टी। उस बात का PM Modi कोई जवाब नहीं देते और देखिए कर फिर देखिए किस तरह उनकी जुबान लड़खड़ा जाती है।
हम भी चाहते हैं ये, ये इसकी चर्चा करिए, हमारे साथ आपके साथ मेरा विषय नहीं है।
तो ये हिपोक्रेसी एक्सपोज हो जाती है दोस्तों। हकीकत ये है कि अगर PM Modi ऐसा बोलते हैं तो कम से कम उन परिवारवादी पार्टियों के साथ BJP को गठबंधन नहीं करना चाहिए। लेकिन हरियाणा में JJP के साथ गठबंधन है, जम्मू कश्मीर में भी कभी BJP ने महबूबा मुफ्ती के साथ सरकार चलाई थी, बिहार में LJP के साथ गठबंधन है जो रामविलास पासवान की पार्टी है, अब चिराग पासवान के साथ आगे बढ़ रही है BJP. Akali Dal के साथ सालों तक गठबंधन रहा पंजाब में। तो फिर BJP नेताओं को यह कहने का अधिकार कैसे है कि एक परिवार की पार्टी जो है वो लोकतंत्र के लिए खतरनाक है। अब आप सोच कर देखें कि उन नेताओं को कितना बुरा लगता होगा जो BJP के सहयोगी हैं, जो पूरे चाव के साथ प्रधानमंत्री से मिलते हैं, बार बार उनका आभार प्रकट करते हैं और संसद में प्रधानमंत्री उनको ऐसे बेइज्जत करते हैं। तो कम से कम अपने सहयोगियों को इस तरह बेइज्जत नहीं करना चाहिए। अगर परिवारवाद से इतना दिक्कत है तो बताइए अमित शाह के बेटे जय शाह को किस आधार पर बीसीसीआई का सेक्रेटरी बनाया गया? उनके पास क्या काबिलियत है, क्या अनुभव था क्रिकेट चलाने का जो अचानक उनको इतनी बड़ी पोस्ट दे दी गई? साफ तौर पर परिवारवाद की वजह से पोस्ट मिली ना, अमित शाह के प्रभाव की वजह से जय शाह को पोस्ट मिली ना, तो फिर प्रधानमंत्री किस मुंह से ऐसी बात करते हैं? आप परिवारवाद को लेकर PM Modi की ऐसी हिपोक्रेसी को लेकर क्या सोचते हैं, जहां Gaurav Gogoi ने पूरी तरह से उनके भाषण में उन्हें एक्सपोज कर दिया और प्रधानमंत्री कोई तर्कपूर्ण जवाब नहीं दे पाए? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।